हाई गाईज वेकम टू में चैनल मैं हूँ फारिय जवेद आज मैं आप लोग साथ शे करने वादी हूँ किस तहां आप लोग एर मुग कर सकते हो और इसके लिए हमने क्या करना है आप लोगों ने लेना है सबसे पहले एक लिंग बोल लोगे उसमें आप लोगों ने डालना है मीठा सोडा है ये आपको बजार से मिल जाएगा या अपन साड़ी की शॉप से भी ले सकती हूँ यह लोगे में मीठा सोडा इत आपने लेना हाफ टीश्पून इसके बाद आप लोगों ने लेनी है टूथ पेस्ट तूथ पेस्ट आप लोगों ने वाइड कलर कि लेनी है यह बारी यह यहिए है मैंने वन टी स्पुन उसके बाद आप लोगों ने लेना है हाफ लेमन लेना है आप लोगों ने तो आप लोग में चैनल पर निये हो में चैनल को लाइक चिरो और सस्क्राइब कर दें तो आपने मुझे इस्टरग्राम पे फोटो करना है फ्रिक पीड लाई करना है यह मेरे लिया है ने साहर नहीं डालना कि है इसके इसको करोगी कि कि में अच्छे तरिका सिमेख लिया है और आप आप लोगों ने कि यह करने इसो क्या से कि आप लोगोंने देखा होगा कि इस पे बहुत ज्यादा वीडियो बनी हुए लुप कि अपने चाह only कर सकते हो किस तर आप लोग कर कि यूज करनी है Yeah कि यह देखिए इसको में लगाया है कि आपने सिरफ इसको मेखा चार से पांच मिट के लिए छोड़तें आपने पास ता आरे लेगार है तो सिरफ से पांच मिन के लिए लगारा आप लोगों ने और आपने पिर बाद इसे बाल बिल्कुल भी नहीं रिमूव होते आप लोग इसको यूज करके देखना स्कीन को जरूर यह लाइड करता है जो आपका डार्क एरिया होगा उसको लाइट जरूर करेगा आपने इसको जरूर ट्राइ करना है और इसके रिजल में साथ आप लोगोंने शेयर करने है और इसको मैं 4-5 दफा वीग में यूज़ कर चुकी हूँ इस स्कीन जरूर लाइट हुई है लेकिन है रिमुव बिल्कु नहीं हुए और आप लोगों को मैं साथ करके दिखाती हूँ यह देखें बलके यह स्कीन मेरी रड हो चुकी है और यह देखें फेर रिमुव बिल्कुर भी नहीं हुए और यह आप लोग टिशू भी दे सकते हो यह देखें आपको कोई भी एक बाल नहीं नजर आ रहा तो इसलिए इसको आप स्किन को नाइट करने के लिए जरूर यूज कर सकते हो लेकिन आपने इसको अपने फेर बिल्कुर नहीं यूज करना इसको नेक पे भी यूज कर सकते हो आप लोग इसको अपने बाल दो पे बहुत कर सकते हो और फिर पे भी यूज कर सकते हो जुरूर इसको यूज करें और इसके रिजल्स में इसाच शेर करें वपया खर हैं तो लाइक को शेर इसकरेंग को सब्सक्राइब करते हैं लाफी में